सो हिलो दोस्तो आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? ओ मैं गाद, I'm so Mission Impossible 7, Dead Reckoning Part 1 थियाटर्स में रिलीज हो चुकी है और इसी के साथ मेरी बनाई हुए एक और प्रेडिक्सन ट्रू निकल कर आई है सामने यकिन ना हो तो ज़रूर शेकाउट करना उस वीडियो को बाकी देरे सही सही लेकिन हम बात करेंगे Mission Impossible 7 के उपर इसका हम एक छोटा सा spoiler free review करेंगे और साथ ही में बात करेंगे मुवी की ending के उपर और Dead Reckoning Part 2 के उपर भी सो और ज़्यादा time waste ना करते हुए Let's begin बात करें मुवी के बेसिक स्टोरी प्लोट की आये में प्यानी की Impossible Mission Force इथन हंट और उसकी टीम को एक मिसन मिला है निव वीपन को ट्रेक डाउन करने का जो की हुमेनेटी के लिए एक ट्रेट बना हुआ है और अगर गलत हातों में चला गया तो इंटार वर्ल्ड के लिए ट्रेट बन जाएगा अब इसे में वह वीपन क्या है और कहां पर है यह सब कुछ पता लगाने का मिसन इथन और उसकी टीम का है अब वर्ल्ड का फ्यूचर और फेट एनिमी और इथन के हातों में है अब क्या वह इसा कर पाएगा और इस मिसन में इथन और उसकी टीम को क्या कुछ फेज करना पड़ता है यह सब कुछ जानने के लिए आपको इस मूवी को चेक आउट करना होगा और अब बात करते हैं उस एसपेक्ट की जो आपको मूवी देखने से पहले क्लियर होना चाहिए अगर आप उन एलियंस में से है जिन्होंने मिसन इंपोजिबल फ्रेंचाइस की एक भी मूवी नहीं देख रखी है और डारेक्ट सेवेंट पार्ट देखना चाहते हैं Mission Impossible franchise की इतनी ज़्यादा popular है तब इस वाले वीडियो को चेक आउट कर सकते हो इसमें मैंने काफी डीटेल में बात की है और अब बात करें positive और negative points की इसमें सबसे पहले बात की जाए story telling की तो story telling काफी engaging है जो आपको age of the seat बांदे रखती है इतन का mission actual में impossible होता है लेकिन वह फिर भी इस mission के लिए निकल जाता है और जो supreme level का world threat अगर आप लोगों को अब तक feel नहीं हुआ है तो इस movie को देखते हुए आपको feel हो जाएगा और साथ Mission Impossible franchise ही है जो actual में अपनी इस परमपरा प्रथा को एक next level पर ले जाकर दिखाती है इसके बाद बाद की जा action की तो action ही Mission Impossible franchise का second सबसे बड़ा USP point है अगर action इस franchise का second बड़ा USP point है तो first USP point क्या है आप कैसे है वेल मूवी के airport वाले scene से जो राड़ा फेलता है वेल मूवी के ending तक रुपने का नाम ही नहीं लेता और इसी बीच आपको काफी immersive और impressive sequences भी देखने को मिलते है इसमें तो सबसे पहला airport वाला sequence है जो काफी intense है देन car chasing वाला sequence उसे इस तरह से impossible बनाया गया है जिससे देखने के बाद तो बस दिल से और real वाली feel आएगी और train वाला sequence उसके बारे में तो क्या ही कहना इसी की बाद VFX और CJ की बात की जाए तो almost ना के बराबर use किया गया है बस उस ramp वाई cliff वाले sequence में उस ramp को mountain peak बना दिया गया है बाकि खाई में छलांग लगाने वाला stunt तो एकदम natural और real था जिससे Tom Cruise ने खुद perform किया है और इस movie में सारे action sequences कास्ट member ने ही perform किये है जिसमें बस background score को enhance करने के लिए ही VFX और CJ का use किया गया है इसी के बाद next point की बात की जाए तो वो है eye catching intro तो Mission Impossible franchise ने भी अपने eye catching detail design intro बना ही लिया जिसे देखकर में तो काफी जादा impressed हुआ पुरी Marvel वाली feel आ गई थी जिस तरह से आप Marvel movie या series में wait करते हो कि इस बार Marvel ने अपने intro में क्या कुछ new detail aid की है बिल्कुल वो वाली feel आ गई थी तो हाँ इस movie का intro तो बिल्कुल भी miss न करना इसके बाद next point की बात करें वो है cast and crew तो इस movie में हमें multi star cast देखने को मिलती है जिसमें है Tom Cruise, Simon Pegg, Rehams, Rebecca Ferguson, Hallie Atwell, Vanessa Kirby और Mantis और भी कई सारे cast members है सभी actor actress ने काफी ला जवा performance deliver की है और सभी को काफी अच्छा screen time भी दिया गया था बस Vanessa Kirby की character का screen time काफी कम नजर आया हलाकि उनका काम मूवी में बस glamorate करना था और वह काम उन्होंने काफी अच्छे से किया so no problem बैकि Si Morales मूवी के विलन Gabriel की बात की जाए तो इनकी performance काफी सांदार थी और उसे देखकर मुझे काफी जादा असूर की वाईवा रही थी जिसके उपर भी आगे बात करेंगे इस वीडियो में इसे के बाद dialogues की बात की जाए तो इसमें का intense, impressive और sarcastic dialogue सुनने को मिलते है इसमें मूवी के starting में ही इथन एक dialogue के ते हुने जर आता है विल लिव और डाइन से डोस विल इसके आगे भी कुछ लाइने थी जिसे में नूट डाउन तो नहीं कर पाया कोमेडी की बात की जाए तो as usual यह department Benji का है और वह अपना काम काफी smoothly कर देता है इसके character की why भी अलग है seriousness के साथ comedy भी करी देता है इसके बाद next point music की बात की जाए Mission Impossible का theme soundtrack वह मुझे इतना ज़्यादा पसंद है कि अगर उसे किसी भी action sequence में चला दिया जाए तो बस उस scene में स्वाद आ जाता है लेकिन MI7 में इन्होंने कुछ new songs का use भी किया है जो कि इस franchise के evolution को दरसाता है overall बात की जाए इस movie के उपर तो इस movie में वह सब कुछ है जो एक fan fiction को चाहिए होता है amazing action sequences, engaging story lines, supreme level का world threat, perfect cast and crew और actor का अपने character को लेकर true dedication तो कई सारे surprising element भी है तो आप चाहे किसी भी type की audience है चाहे आपको horror movies देखना पसंद हो या फिर science fiction movies देखना आप चाहे जिस भी type की genre की movies देखते हो अगर आप चाहे तो एक must watch movie है जो उस हर एक fan fiction को देखनी चाहिए जिसे action adventure movies देखना पसंद है movie के लिए तो ड्हाई गंटे के आसपास है और अगर आप चाहे तो अपनी family के साथ भी इस movie को देख सकते हो और अगर आप लोगों ने dead reckoning part 1 movie देख ली है तो इस movie को लेकर आपके जो भी view से comment जरूर करना सब बात करते हैं movie के ending के उपर यानि की spoiler part के बारे में तो वीडियो के इस segment को आप तभी continue करना जब आपने movie देख रखी हो otherwise movie को लेकर आपका स्वाहत काफे बेस्वाद हो सकता है बाकि आगे आपकी मर्जी सो movie में कोई post credits जिन तो नहीं है बस ending है जिसे देखर future को predict किया जा सकता है और वह ending भी movie के starting में ही दिखा दी गई थी और movie की उस starting को ending तक काफे अच्छे से mystery बना कर रखा गया था movie में इधान उसकी team जिस भी terrifying weapon को find out करने में लगी हुई है वह और कुछ नहीं एक artificial intelligence entity है इस आप sort of एक realistic ultron भी कह सकते हो और इस entity के origin फिलाल के लिए तो unknown है पर हम assume करके चलते हैं कि इसे government ने military के लिए जब weapon और secretary के purpose से बनाया गया था लेकिन यह entity काफे ज़्यादा evolve हो हो चुका है और अपना source code भी बदल चुका है जिसके source का पता अब किसी को भी नहीं पता यह entity इतना powerful तो हो चुका है कि दो देशों का अपस में विड़वाने का काम कर सके अब बस इसे completely evolve होने के लिए बस एक key की ज़रूरत है वह key जो हमें ilsa force के पास देखने को मिली थी और मुझे बड़े दुखत के साथ यह बात कहनी पढ़ रही है कि ilsa के character को फिलाल के लिए एक temporary death प्रोवाइट कर दी गई है well entity को चाहिए की और इसके लिए वह villain Gabriel को सबके पीछे लगा देता है और इस Gabriel के character को देखकर मुझे काफी जादा असूर वाली vibe आ रही थी जिस तरह से यह character अपनी बातों को लेकर confident रहता था उसे तो हाँ काफी जादा vibe आ रही थी और मैं पहले भी अपने वीडियो में यह बात कहे चुका हूँ कि Hollywood इस चीश को copy करेगा लेकिन अब इस बात को कहने का कोई sense नहीं बनता क्योंकि Dead Reckoning Part 1 और 2 पर 2018 के बाद से ही काम चालू हो गया था और असूर का Season 1 2020 में आया था और Dead Reckoning Part 1 2023 में आयी है और असूर 2 भी 2023 में ही आया है अब यहाँ पर common सी बात यह है कि दोनों project जब बन रहे थे गेबरियल एंटिटी के लिए काम कर रहा है और एंटिटी नहीं गेबरियल को कीस लाने के लिए भेजा था और उसने इथन हंट को underestimate कर दिया और अब कीस इथन हंट के पास है और अब इथन को यह भी पता लग चुका है कि एंटिटी का source उस Russian submarine में है जो कि हमें starting में देखने को मिली थी अब यह submarine ocean में कहाँ पर है यह तो नहीं पता किसी को भी अब इसके आगे की कहानी डेड रेकनिंग part 2 में देखने को मिलेगी बाकि Paris के character की बात की जाए तो जब उसे उसका ही मालिक दोका दे देता है उसे मारने की कोशिस करता है तब उसे realize होता है कि यह किसी का सगा नहीं है और end में वह है इथन की मदद करती है train वाले sequence में क्योंकि इथन के पास जब मोका था तो इथन ने उसकी जान नहीं ली थी और Paris भी बेहोस हो चुकी होती है लेकि वह दो नमूने एजेंट जो इथन के पीछे पड़े हुए थे वहां कर इसे चेक करते है कि Paris जिन्दा है या मर चुकी है और उन्हें पता चलता है कि वह जिन्दा है और probably dead reckoning part 2 में वह इथन की टीम को जोइन करती हुए नजर आ सकती है वैल यहां पर नोट करने वाली बात यहां है कि जिस नैप से गेब्रियल ने इसा को step किया था उसी नैप की second copy से उसने Paris को भी step किया है लेकिन Paris जिन्दा है और इसा मर चुकी है क्योंकि हम Mission Impossible फिल्म फ्रेंचाइस है फास्ट फ्रेंचाइस नहीं जो बिना किसी टोना टोटका तंत्रमत्र काले जादू के मुर्दू को जिन्दा करने का काम करे तो यहां पर बस 10% possibility है इल्सा के गिरेटर के return की कि वहां में next part में देखने को मिल सकती है अगर कोई logical explanation हुई थो well Mission Impossible 7 में भी Mission को एक next to impossible वाले level पर ले जाकर दिखाया गया है और इस Mission को बाकी movies में दिखाया गया impossible mission से एक अलगी level पर ले जाकर दिखाया गया है और यह तो एक जाहिर सी बात है कि हर एक mission impossible movie में आपको एक impossible mission दिखाया जाता है और उसकी हर एक next movie में एक अलगी level का impossible mission और action का बार set किया जाता है और Mission Impossible 7 में वह चीज हमें देखने को मिली है तो अब बस imagine ही किया जा सकता है कि Mission Impossible 8 Dead Reckoning Part 2 में हमें किस level का impossible mission और action का level देखने को मिलेगा बस एक बात clear है कि Tom Cruise space में जाने वाला है Dead Reckoning Part 2 के climax के लिए और हाँ वह है real में space में जाने वाला है Elon Musk का rocket लेकर कोई green screen वाले VFX CJ आपको देखने को नहीं मिलेगा space वाले scene में तो Dead Reckoning Part 2 के impossible mission का level तो अल्रेडी set हो चुका है कि वह किस level का होने वाला है और हमें किस level का action देखने को मिलेगा उसमें तो अब इतनी सारी बगवास का एक conclusion भी निकाल लिया जाए तो entity को evolve होने के लिए किस और वह किस है Ethan के पास जिसे लेने के लिए Gabriel वापस आएगा क्योंकि उसे भी realize हो चुका है कि इस उसके पास नहीं है और अब वह इतन के पास आएगा तो ये किनन खालिया तो वापस नहीं जाएगा और इलसा की character की return की 10% possibility भी है बाकि Grace और Paris तो इतन के साथ है ही और Dead Reckoning Part 2 में mission का बार extremely not to impossible पर set किया गया है इसमें में कुछ और भी characters की date देखने को मिल सकती है including Ethan Hunt ये बंदा देश दुनिया को बचाते बचाते space में तो जाए ही रहा है अब कहीं अपने आपको sacrifice न कर दे Mission Impossible 1, Dead Reckoning Part 2 Mission Impossible franchise का last part होने वाली है इसके बाद Tom Cruise, Ethan Hunt के character में हमें वापस नहीं दिखाए देंगे उपर से Gabriel का character Ethan के past से ही related है और Gabriel Ethan को पूरी तर से बरवात करके उससे सब कुछ छिनना भी चाहता है After all, Ethan को spy वाले धंदे में forcefully लाने का काम भी Gabriel नहीं किया है बाकी आगे क्या कुछ होगा यह सब कुछ तो मैं part 2 में ही देखने को मिलेगा इसकी release date भी set हो चुकी है 28th June 2024 यानि की next year और year release date साथ आगे भी बढ़ सकती है बाकी Tom Cruise, Mission Impossible, Dead Reckoning, Part 1, Part 2 इनने लेकर आपकी जो भी views हैं, आपकी जो भी theories हैं आप comment में मुझे बता सकते हो मैं उन्हें ज़रूर rate करना पसंद करूँगा विससे एक बात तो notice करने वाली है कि इन असूरों में काफी बड़ी चूल मची होती है future को predict करने की विससा देखा जायता future को मैंने भी कई बार predict किया है और वह predictions सही भी निकल कर आई है इसका मतलब क्या मैं सूर हूँ What? Are you committing me? But these feels they come and go And they come so easily Tell me what it is About you that I can't forget But you're breaking down the walls again Just to save me